Hey everyone, welcome to our YouTube channel Exam Topper. तो गाइज आज का हमारा टॉपिक है प्रमुख वास्तुकार, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। NTPC, group D, SSC, CHSL, CGL, UPSI, Delhi police, UP police, MP police या कोई भी एग्ज़ाम आप ले लीजिए, सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं आज आपको कराने वाली हूँ। तो वीडियो लास्ट तक देखिए, यदि वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यदि आप लोग पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप लोग हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, जिसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन है, लोकपाल का लोगो किसके द्वारा डिजाइन किया गया है? देखिए ये जो आप देख पा रहे हैं यही है लोकपाल का लोगो जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। तो ये किसके द्वारा जो है डिज़ाइन किया गया है? तो ये डिज़ाइन किया गया है प्रशांत मिश्रा के द्वारा, ऑप्शन नंबर ए याद रख लेना है। अच्छा, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भारत के पहले लोकपाल कौन हैं, तो पिनाकी चंद्र घोष जो हैं ये भारत के पहले लोकपाल हैं, जो कि 19 मार्च 2019 को इन्हें लोकपाल बनाया गया था। लोकपाल का कार्यकाल यदि पूछा जाए तो पाँच वर्ष का होता है और लोकपाल का जो वेतन, जो सैलरी होती है मंथली, वो होती है two point eight zero lakh रुपए। ओके, याद रखना है। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो ये डिजाइन की बात यहाँ पर की गई है, तो ये किया गया था पिंगली वेंकैया के द्वारा भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन, याद रखिएगा। ओके, और ये डिजाइन की मैं बात करूँ तो देखिए ये जो है संविधान के द्वारा कब अपनाया गया था, तो 22 जुलाई 1947 को ये डिज़ाइन अपनाया गया था। और ये जो आप तिरंगे में ये जो बीच में देख रहे हैं ना एक चक्र, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये जो है अशोक चक्र जो है ये सारनाथ अशोक स्तंभ से लिया गया है, जो डार्क ब्लू कलर का है और इसमें 24 तिल्लियाँ होती हैं। और देखिए मोस्टली एग्जाम में रेशियो पूछा जाता है तिरंगे का, भारतीय ध्वज का, तो इसका रेशियो होता है तीन रेशियो दो, याद रखिएगा इसकी लंबाई चौड़ाई। ओके, नेक्स्ट है, राष्ट्रपति भवन का वास्तुकार कौन था? जो आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, तो एडविन लुटियंस था राष्ट्रपति भवन का वास्तुकार और इसका पूरा नाम था एडविन लैंडसियर लुटियंस, याद रखिएगा। राष्ट्रपति भवन का निर्माण कार्य 1912 में शुरू हुआ था और ये पूरा हुआ था 1931 को, याद रखिएगा। और ये जो राष्ट्रपति भवन है ना, ये टोटल 330 एकड़ में फैला हुआ है। यदि रूम्स की मैं बात करूँ तो 340 कमरे हैं राष्ट्रपति भवन में, चौहत्तर बरामदे हैं, सैंतीस सभागृह हैं और करीब 2.5 किलोमीटर का गलियारा है राष्ट्रपति भवन में, 18 सीढ़ियां हैं और सैंतीस फव्वारे हैं, याद रखिएगा। और ये दुनिया की सबसे बड़ी इमारतों में से एक है जो राष्ट्रपति भवन है और ये जो है अपनी खूबसूरत वास्तुकला के लिए जाना जाता है। सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्ट है इस राष्ट्रपति भवन का कि दुनिया में किसी भी पॉलिटिशियन के रहने की जो जगह है वो इतनी बड़ी नहीं है जितना का राष्ट्रपति भवन है। ओके, नेक्स्ट है गेटवे ऑफ इंडिया का वास्तुकार कौन था। देखिए जितने भी क्वेश्चन आपको करा रही हूँ सभी के सभी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो गेटवे ऑफ इंडिया का वास्तुकार था जॉर्ज विंटेट, यानी कि ऑप्शन नंबर बी याद रख लीजिएगा। गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ है? तो ये देखिए महाराष्ट्र की कैपिटल मुंबई में है। ओके, इसके निर्माण कार्य की यदि मैं बात करूँ तो 31 मार्च 1913 को ये जो है शुरुआत की गई थी इसको बनाने की और ये कंप्लीट हो गया था 1924 को, यानी 1924 की। यदि लागत की बात की जाए तो इसको बनाने में 21 लाख जो है टोटल खर्च हुए थे। और इसको किस कंपनी ने बनाया था? तो गैमन इंडिया नामक कंपनी के द्वारा इसको बनाया गया था। उद्घाटन मैंने अभी आपको बताया 1924 यानी 4 दिसंबर उन्नीस सौ चौबीस को किया गया था। और इसकी ऊंचाई कितनी है? तो 26 मीटर यानी कुल पिचासी फीट जो है इसकी ऊंचाई है किसकी? गेटवे ऑफ इंडिया की। और ये एक स्मारक है, याद रखिएगा सभी लोग, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है भारत भवन का वास्तुकार कौन था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चार्ल्स कोरिया जो था ना, ये भारत भवन का वास्तुकार था और इसको शुरू किया गया था 1980 में, यानी बनाने का जो कार्य है वो 1980 में शुरू किया गया और इसका उद्घाटन 1982 यानी 13 फरवरी 1982 को इसका उद्घाटन किया गया था। और ये एक कला केंद्र है जो कि एमपी की यानी मध्य प्रदेश की कैपिटल भोपाल में स्थित है। ठीक है, कला केंद्र जो कला से संबंधित सामग्रियां यहाँ पर जो है उपलब्ध हैं। नेक्स्ट है विक्टोरिया मेमोरियल का वास्तुकार कौन था। देखिए कितना खूबसूरत है जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। तो यही विक्टोरिया मेमोरियल है, तो इसका वास्तुकार पूछा गया है, तो ये था विलियम एमर्सन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। और ये कहाँ स्थित है? तो पश्चिम बंगाल की कैपिटल कोलकाता में स्थित है। अच्छा, ये क्यों बनवाया गया था? तो ये जो है स्मारक जो है इंग्लैंड की तत्कालीन रानी विक्टोरिया को समर्पित है, जो विक्टोरिया मेमोरियल है। इसको 1921 में अपन बनाया गया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोटस टेम्पल के वास्तुकार कौन है? देखिए जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, तो लोटस टेम्पल के वास्तुकार हैं फरीबोर्ज साहबा, यानी कि option number D. Lotus temple कहाँ है? तो भारत की राजधानी दिल्ली में है। और ये देखिए एक उपासना स्थल स्थल है लोटस टेम्पल। टेम्पल मीन्स मंदिर, यानी कमल मंदिर, और ये जो है मंदिर ही है। ओके, लेकिन देखिए ये ना एक बड़ा ही आ, अलग टाइप का मंदिर है, ना तो इसमें कोई मूर्ति है, ना ही इस मंदिर में किसी भी तरह का पूजा पाठ किया जाता है। और ये जो लोटस टेम्पल है ये बहाई धर्म का उपासना स्थल है। ओके, इसमें होता क्या है कि बहाई धर्म से संबंधित लोगों को, जो लोग यहाँ पर जाते हैं लोटस टेम्पल में, बहाई धर्म से संबंधित उनको बातें बताई जाती हैं, बस ये इसमें होता है। ओके, और डेली इसमें आठ से दस हज़ार पर्यटन जाते हैं लोटस टेम्पल को देखने के लिए। और इसका जो उद्घाटन है वो तेरह नवंबर उन्नीस सौ छियासी को किया गया था लोटस टेम्पल का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राम मंदिर का वास्तुकार कौन है? देखिए राम मंदिर अभी तक नहीं बना है, लेकिन आपको वास्तुकार बताना है कौन है, तो चंद्रकांत सोमपुरा जो है वो राम मंदिर के वास्तुकार यानी आर्किटेक्ट हैं। ओके, याद रख लेना है आप सभी को। ये राम मंदिर कहाँ बनने जा रहा है? तो उत्तर प्रदेश के अयोध्या में जो है राम मंदिर बनाया जाएगा और ये जो है लॉर्सन एंड टुब्रो कंपनी के द्वारा बनाया जाएगा। इसका शिलान्यास किया गया था पाँच अगस्त 2020 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, statue of unity का वास्तुकार कौन है? तो राम वी सुतार जो हैं ये statue of unity के वास्तुकार हैं। और ये जो statue of unity है तो ये देखिए भारत के उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री श्री वल्लभ भाई पटेल जी को समर्पित है। इसका देखिए जो बनाया गया था 31 अक्टूबर 2013 को इसका निर्माण कार्य शुरू हुआ था। इसकी ऊंचाई की यदि बात करूँ तो एक सौ बयासी मीटर यानी पाँच सौ सत्तानवे फीट जो है इसकी ऊंचाई है। और ये कहाँ स्थित है? तो सरदार सरोवर बांध के निकट गरुड़ेश्वर बांध, नर्मदा जिला, गुजरात में स्थित है, याद रखिएगा। ओके, बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला। नेक्स्ट है, भारतीय मुद्रा के लिए रुपए का डिज़ाइन किसने तैयार किया था? देखिए ये जो रुपए का आप सिंबल देख पा रहे हैं ना, इसी की क्वेश्चन में बात की गई है कि ये जो सिंबल है ये किसके द्वारा तैयार किया गया था। ओके, तो ये देखिए प्रोफेसर उदय कुमार के द्वारा तैयार किया गया था। ठीक है, जो प्रोफेसर उदय कुमार हैं ये आईआईटी मुंबई से पोस्ट ग्रेजुएट हैं। और ये जो डिज़ाइन है ना, मतलब ऐसे जैसे कि न्यूज़ दे देते हैं या इश्तिहार निकाल देते हैं कि भाई हमको ये जैसे नौकरियों के लिए जो फॉर्म निकलते हैं, है ना, गवर्नमेंट जॉब के लिए, तो ऐसे ही पहले निकाला गया था कि भाई रुपए का डिज़ाइन जो है हमको चाहिए, तैयार करके दीजिए। तो हज़ारों में से ये एक सिलेक्ट किया गया था रुपए का जो सिंबल है, जो कि प्रोफेसर उदय कुमार के द्वारा बनाया गया था। ओके, याद रख लेना है सभी को, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है ताजमहल का वास्तुकार कौन था? ये तो चलिए आप सभी को पता होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो उस्ताद अहमद लाहौरी जो था ये ताजमहल का वास्तुकार था, याद रख लेना है। ताजमहल कहाँ है? तो ये आगरा में है। और देखिए संगमरमर की एक, संगमरमर का एक खूबसूरत मकबरा है ये जो ताजमहल है, ये एक मकबरा है। और इसको देखिए शाहजहां ने बनवाया था अपनी बेगम मुमताज महल की याद में। इसकी वास्तुशैली की यदि मैं बात करूँ तो इसकी वास्तुशैली फारसी है, तुर्क है, भारतीय है और इस्लामी है। और ये देखिए यूनेस्को में विश्व धरोहर स्थल भी इसको जो है शामिल किया गया। और इसका जो निर्माण कार्य है वो 1631 को शुरू हुआ था। ऊंचाई इसकी तिहत्तर मीटर है। और ऐसा भी कहा जाता है कि ये जब कंप्लीट हो गया था ताजमहल तो शाहजहां ने अपने सभी मजदूरों के हाथ कटवा दिए थे, क्योंकि ऐसा ताजमहल दोबारा ना बन पाए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है लाल किले का वास्तुकार कौन था? तो यहाँ पर भी करेक्ट आंसर उस्ताद अहमद लाहौरी हो जाएगा। ओके, लाल किले का वास्तुकार उस्ताद अहमद लाहौरी था। और ये जो है लाल बलुआ पत्थर से निर्मित है जो ये लाल किला है। और इसको जो है 2007 में यूनेस्को ने विश्व धरोहर स्थल जो है शामिल किया था। इसको लाल किला क्यों कहा जाता है? तो लाल किला इसीलिए कहा जाता है लाल बलुआ पत्थर से निर्मित होने के कारण। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कोलकाता नगर का वास्तुकार कौन है? कोलकाता जो कि पश्चिम बंगाल की राजधानी है, तो जॉब चोरनोक जो है ये कोलकाता नगर का वास्तुकार है, याद रख लेना है आप सभी को। ओके, और देखिए और भी बहुत सारे बहुत सारे शहर हैं, जैसे कि जो चंडीगढ़ है इसका वास्तुकार ली कर्बूजियर है, भुवनेश्वर है तो कॉनिस बर्गर जो है इसके वास्तुकार हैं, जयपुर है तो विद्याधर भट्टाचार्य जयपुर के वास्तुकार हैं, और मुंबई है तो मुंबई के ओनाल्ड ऑक्जियर जो हैं वो वास्तुकार हैं, क्योंकि ये सिटीज़ जो है पूछी जाती है। नेक्स्ट है hawa mahil का वास्तुकार कौन है? तो करेक्ट आंसर यहाँ पर लाल चंद उस्ताद हो जाएगा, याद रखिएगा।
hawa mahil का वास्तुकार लालचंद उस्ताद है और hawa mahil कहाँ है तो राजस्थान की कैपिटल जयपुर में स्थित है। देखिए ये जो आप hawa mahil देख पा रहे हैं ना, इसका जो डिज़ाइन है ना, ये जो है एक जो मुकुट होता है ना, आपने देखा होगा जो राजा महाराजा पहन के रखते थे, तो उस मुकुट से प्रेरित होकर ये उसका डिज़ाइन जो है तैयार किया गया है hawa mahil का। किसने बनवाया था hawa mahil को? तो राजपूत महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने 1799 में बनवाया था। इसकी वास्तुकला क्या है? तो इसकी जो वास्तुकला है वो राजस्थानी है और मुगल स्थापत्य का भी थोड़ा बहुत मिश्रण इसमें मिलता है। और ये जो hawa mahil है ये लाल गुलाबी बलुआ पत्थर से जो है बना हुआ है। और hawa mahil क्यों कहा जाता है? तो नौ सौ तिरानवे खिड़कियाँ हैं इस hawa mahil में, जालीदार खिड़कियाँ जिनको झरोखा कहा जाता था। करेक्ट, नौ सौ तिरानवे जालीदार खिड़कियाँ हैं, इसीलिए इसको hawa mahil कहा जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल का वास्तुकार कौन है? सबसे पहले तो ये जान लीजिए, ये एक railway स्टेशन है मुंबई का, तो इसका वास्तुकार है फ्रेडरिक विलियम स्टीवेंस, याद रखिएगा, जो कि मुंबई में स्थित है और मुंबई का एक स्टेशन है। इसका निर्माण कार्य शुरू हुआ था 1889 में और ये कंप्लीट हो गया था 1897 में। इसको बनाने में जो लागत लगी थी वो सोलह लाख चौदह हजार थे। और इसका वास्तुकार कौन था? तो Axel Herman Frederick Stevens, Frederick William Stevens, याद रखिएगा। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन इस क्लास का, रॉक गार्डन का वास्तुकार कौन था? देखिए देख पा रहे हैं आप स्क्रीन पर, तो नेकचंद सैनी जो था ये रॉक गार्डन के जो है वास्तुकार थे। और रॉक गार्डन कहाँ है? तो चंडीगढ़ में है, ये भी आपने याद रख लेना है। और ये जो रॉक गार्डन है ना, इसको नेकचंद गार्डन के नाम से भी जाना जाता है। ये करीब 40 एकड़ में जो है फैला हुआ है और सुखना झील के निकट ये स्थित है। इसकी खासियत क्या है? तो ये जो रॉक गार्डन है, इसकी जितनी भी चीज़ें हैं वो टोटल वेस्टेज वेस्टेज मटेरियल से बनाया गया है, लाइक टूटी हुई चूड़ियाँ, टूटी हुई टाइल्स, बॉटल्स, इन सभी चीज़ों से यानी वेस्टेज मटेरियल से इसको बनाया गया है जो रॉक गार्डन है। इसीलिए ये अपने आप में ही एक अलग है, अद्भुत है। तो टोटल मैंने आपको 16 क्वेश्चन कराए और पूरी डिटेल के साथ कराए। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए यदि कोई भी न्यू है तो। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आप लोग हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, लिंक जिसकी आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई है Exam Topper, ताकि आपको सभी वीडियोस का पीडीएफ मिल जाए। चलिए नेक्स्ट क्लास में मिलती हूँ, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.